Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस कोर्स को आगे बढ़ाएंगे, that is environment by Shankar IAS, और हम लोग चौथे चैप्टर पे हैं, Aquatic Ecosystem की हम लोग बात कर रहे हैं। पार्ट सेवन में आज इस चैप्टर को हम लोग डिस्कस करेंगे। I know कि ये काफ़ी लंबा चैप्टर है, इसलिए थोड़ा सा हमें नंबर ऑफ पार्ट्स जो है इसमें ज़्यादा लग रहे हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी हम लोग चीज़ों को एक एक करके बिल्कुल डिटेल में अच्छे से डिस्कस कर रहे हैं, चीज़ों को समझ रहे हैं। तो आज हम लोग जो है इसमें, इस टॉपिक में, इस चैप्टर के अंतर्गत जो हमारा दिया गया है Mangroves, उसको लेकर बात करेंगे। पिछले पार्ट में हम लोगों ने एस्चुरी इकोसिस्टम को लेकर बात करी है, उससे पहले हम लोग लेक्स वगैरह को लेकर जो चीज़ें हैं, यूट्रोफिकेशन क्या होता है, एल्गल ब्लूम्स क्या होता है, काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो इसमें डिस्कस कर चुके हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस video सीरीज को रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो लोग प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का फ़ायदा जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों को कंटेंट पसंद आ रहा है, हेल्पफुल लग रहा है, तो आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन वगैरह आपसे मिस ना हो। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। देखिए, Mangroves को लेकर हम लोग यहाँ पर उतना डिस्कस करेंगे जितना आप लोगों की बुक में दिया गया है, ठीक है। बाकी जो करंट रिलेटेड डेटा है मैनग्रोव से रिलेटेड, वो मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि एक हमारी रिपोर्ट है I S F R 2019, that is India state of forest report. काफी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है और इस पे पूरा का पूरा एक चैप्टर जो है, 10 चैप्टर की ये रिपोर्ट है, मतलब जो हमने इसकी समरी बनाई है उसमें से एक चैप्टर जो है वो पूरा का पूरा डेडिकेटेड है Mangroves को लेकर, ठीक है। तो वहां पर जाके आप लोग उसको जरूर पढ़िएगा। आपको उसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा, या फिर आप इसको यहाँ पर आई बटन में क्लिक करके भी उस video को देख सकते हैं, क्योंकि उसमें काफी सारे इस तरीके के जो डेटा है, जो क्वेश्चंस हैं, वहां से आपको पता लगेगा कि इसमें से करंट बेस्ड क्वेश्चन किस तरीके का आ सकता है, ठीक है। फिलहाल जो बुक में दिया गया है बेसिक्स अबाउट द Mangroves, उसको हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए Mangroves होते क्या है, mangroves are the characteristic littoral plant, ठीक है, littoral plant formation of tropical and sub tropical sheltered coast line. पहली बात तो यह है कि लिटोरल का मतलब क्या है। लिटोरल का मतलब होता है which is near to the sea, यानी कि समुद्र के जो पास है, समुद्र के तट के पास है, नियर द सी शोर हम कह सकते हैं, ठीक है, नियर द सी शोर। और दूसरा टर्म दिया गया है that is your sheltered coast line. Sheltered coast line का मतलब है कि जो ओपन नहीं है, ठीक है, हम कह सकते हैं it's a not open coast line, और you can say which is near your gulfs, ठीक है, गल्फ होता है, यू हैव द बे, उनके पास की जो कोस्ट लाइन होती है that is known as your sheltered coast line, ठीक। तो इस तरीके के प्लांट्स हैं जो नियर द सी शोर पाए जाते हैं, यानी कि हम कह सकते हैं लिटोरल एरियाज में पाए जाते हैं, कैसे रीजन में पाए जाते हैं? ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में, ठीक है, और शेल्टर्ड कोस्ट लाइन के पास। Mangroves क्या है? They are trees and bushes growing below the high water level of spring tides which exhibits remarkable capacity for salt water tolerance. अब यहां पर पहले आपको दो चीज समझनी है। पहला तो लिखा गया है इसकी हाइट के बारे में, ठीक है, कि इनकी जो मैक्सिमम हाइट होती है वो कितने से कम होती है, below the high water level of spring tides. Spring tides क्या होता है? स्प्रिंग टाइड्स वो तरीके का टाइड होता है जब हमारा सन, मून और जो हमारे अर्थ है ये तीनों एक ही डायरेक्शन में होते हैं, एक ही साइड होते हैं। तो हाई टाइड्स में इसमें क्या होता है कि स्प्रिंग टाइड्स में जो हाई टाइड है उनकी जो हाइट है वो ज्यादा होती है, लो टाइड्स की जो हाइट है वो कम होती है। यानी कि हम कह सकते हैं जो टाइडल रेंज है, ठीक है, हम लोगों ने ज्योग्राफी में बहुत अच्छे से चीजें डिस्कस की है, इसीलिए मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी शायद बताया था कि ये environment का कोर्स पढ़ने के लिए या तो आप लोग साथ साथ ज्योग्राफी पढ़ें या फिर आप लोग ज्योग्राफी को पहले से पढ़ें, ताकि इस तरीके के जो टर्म्स हैं ये आपको समझने में कोई भी तकलीफ ना हो, ठीक है। स्प्रिंग टाइड्स में जो टाइडल रेंज है वो हाई होती है, यानी कि जो हमारे हाई टाइड होते हैं वो ज्यादा होते हैं, ज्यादा हाइट होती है, और जो लो टाइड होते हैं वो कम होती है। तो टाइडल रेंज का मतलब होता है हाई टाइड और लो टाइड के बीच का डिफरेंस, उनके हाइट के बीच का डिफरेंस। तो इसमें क्या है, स्प्रिंग टाइड में वो चीज ज्यादा होती है, जो नीप टाइड होता है उसमें ये चीज कम होती है। तो पहली चीज तो यह है कि जब हमारा हाई टाइड का जो हाई वाटर लेवल है, यानी कि जब हाई टाइड में भी हाई रीजन होगा तो उससे इनकी हाइट कम होगी, ठीक। और दूसरी चीज क्या है कि they have salt water tolerance, ठीक। सॉल्ट वाटर टॉलरेंस मतलब यहां पर जो पानी है वो कैसा होगा, either it will be saline और it will be a brackish water, fresh water ये नहीं, ठीक। ये बात आप समझ गए। चलिए इसके बाद आगे देख लेते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होते हैं Mangroves के। Mangroves के जो कैरेक्टरिस्टिक यहां पर दिए गए हैं, they are basically evergreen land plants. दो वर्ड यहां पर समझने हैं, पहला है एवरग्रीन, एवरग्रीन का मतलब है सदाबहार, दूसरा है लैंड प्लांट्स, ये कोई एक्वेटिक प्लांट्स नहीं है, ठीक। ग्रोइंग ऑन शेल्टर्ड शोर्स, ये वही शेल्टर्ड शोर, शेल्टर्ड कोस्ट लाइन क्या है मैंने आपको बता दिया, typically on tidal flat, deltas, estuaries, bays, creeks and the barrier islands, ठीक है। चलिए अगला है, best locations are where abundant silt is brought down by rivers और on the back shore of accreting sandy beaches, ठीक है। यानी कि इनका जो बेस्ट लोकेशंस है जहां पर मैंग्रोव प्लांट्स पाए जा सकते हैं वो ऐसा रीजन है जहां पर नदियों के द्वारा बहुत ज्यादा सिल्ट लाई जाती है, सिल्टेशन जहां पर हाई है, यानी कि आप कह सकते हैं जहां पर हमारा डेल्टास फॉर्मेशन हो रहा है वहां पर, ठीक। या फिर हम कह सकते हैं जो हमारा बैक शोर है किसका, जहां पर सैंडी बीचेस, जहां पर सैंड आ रही है, एक्रीटिंग, एक्रीटिंग का मतलब होता है इकट्ठा होना, ठीक है। और बैक शोर के रीजन में, बैक शोर का रीजन क्या होता है, हमारा हाई टाइड, जैसे अगर मैं आपको इसको यहां पर बना के समझाऊं थोड़ा सा, मान लीजिए ये लेवल है जहां पर लो टाइड जब पानी जब तक होता है वो यहाँ तक आता है, इसके ऊपर ये वाला रीजन है जब तक हाई टाइड में पानी आता है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ से ऊपर को अगर मान लीजिए चट्टान है, क्लिफ है, दिस इज अ क्लिफ, ठीक है, क्लिफ मतलब चट्टान। इसके जो यहाँ का रीजन होगा this is known as beach, यहाँ पर बीच है, यानी कि जो आपका समुद्री तट के किनारे बीच होता है वो है। और जो ये वाला रीजन कहा जाएगा, यानी कि जो इस विड्थ को बोला जाएगा, this width is known as your back shore, ठीक है, इसको बोला जाता है बैक शोर, ठीक है। आगे देखिए अगला क्या दिया गया characteristic, their physiological adaptation to salinity stress and to waterlogged anaerobic mud is high, ठीक है, यानी कि ये सैलिनिटी को क्या कर सकते हैं, उसको ज्यादा बेयर कर सकते हैं, झेल सकते हैं, उसके लिए ये अडेप्ट कर चुके हैं। और वाटर लॉग्ड एनारोबिक मड, ठीक है, यानी कि मिट्टी कैसी है, मिट्टी में पानी है, ठीक है, मिट्टी में बहुत ज्यादा पानी है, वाटर लॉग्ड है, या आप इसको कंपैरिजन कर सकते हैं दलदल से भी, ठीक, मतलब समझने के लिए मैं बता रहा हूं, दलदल से भी इसका कंपैरिजन आप कर सकते हैं। वाटर लॉग्ड है और एनारोबिक है, यानी कि मिट्टी में क्या है, हवा नहीं है, ठीक। They require high solar radiation and have the ability to absorb fresh water from saline और ब्रैकिश वाटर। ये भी इनका कैरेक्टरिस्टिक है कि इनको ज्यादा सोलर रेडिएशन चाहिए, इसीलिए आप समझ सकते हैं कि ये हमने ऊपर बात करी कि ये tropical plus sub tropical region में पाए जाते हैं, ठीक है। उसके पीछे आप कहें कि कारण क्या है, वो यही कारण है कि इनको सोलर रेडिएशन ज्यादा जरूरत होती है, ठीक। और दूसरा इनका कैरेक्टरिस्टिक ये है कि ये सेलाइन और ब्रैकिश वाटर में से भी फ्रेश वाटर को एब्जॉर्ब कर सकते हैं। अगला कैरेक्टरिस्टिक क्या है, दे प्रोड्यूस pneumatophores. बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है, that is known as pneumatophores, that is known as blind roots to overcome respiration problems in the anaerobic soil conditions. अब ऐसी सॉइल, एनारोबिक जो सॉइल है, यानी कि जहां पर क्या है, हवा नहीं है, एनारोबिक है, एयर नहीं है, ठीक है, तो वहां पर रेस्पिरेशन, अब प्लांट्स को एयर तो चाहिए, रेस्पिरेशन रूट्स रेस्पिरेशन कैसे करेंगी, है ना, तो उसके लिए इन्होंने जिस तरीके का एक डेवलपमेंट किया है, या आप कह सकते हैं ये एक एडेप्टेशन है, that is known as pneumatophores. Pneumatophores क्या होता है बेसिकली, आप देख सकते हैं यहां पर, जैसे नीचे आपको दिख रहा है पूरा का पूरा पानी है ये, ठीक है, और इसमें कुछ ये जो रूट्स आपको दिख रही है इस तरीके से, ये बाहर आ चुकी है, क्योंकि नीचे जो मिट्टी है, जो पानी के नीचे दबी हुई मिट्टी है, this is a water logged mud, ठीक है। अब वाटर लॉग्ड मड में क्या है, मैंने आपको बताया कि this is your water logged mud, और यहां पर कंडीशन कैसी बनी हुई है, the condition here is anaerobic, यहां पर एयर नहीं है, तो हवा लेने के लिए या सांस लेने के लिए जो एडेप्टेशन इस तरीके की रूट्स ने किया हुआ है कि ये मिट्टी से बाहर आके उगती है, that is known as your pneumatophores, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट ये है। इसके बाद आगे क्या दिया गया है कि mangroves occur in variety of configurations, some species जैसे कि Rhizophora send arching prop up roots down into the water, while other that is Avicennia send vertical pneumatophores और air roots up from the mud, ठीक है। तो इसमें भी आप आगे जाके देखेंगे जो यहाँ पर ये prop roots दिखा गया है, उसमें मैं आपको दिखाऊंगा एक रूट्स होती है that is known as stilt roots, ठीक है, जो मेन ट्रंक होती है पेड़ की उससे नीचे की तरफ को, यानी कि कुछ तो ऐसे हैं कि जिनमें रूट्स ऊपर से नीचे की तरफ को आ रही हैं, जिनको prop roots बोला जाता है या stilt roots बोला जाता है। और दूसरी वो है जैसे कि pneumatophores, जिनमें रूट्स जो है वो पानी से बाहर को आई है, मिट्टी से बाहर को आई है, जैसे मैंने आपको यहां पर दिखाया ऊपर, ठीक। अगला क्या दिया गया है, most mangrove vegetation have thick leaves. इनके जो पत्ते होते हैं वो थोड़ा सा मोटे होते हैं, थिक होते हैं, और इनमें होता है सॉल्ट सिक्रीटिंग ग्लैंड्स, यानी कि ये सॉल्ट को सिक्रीट करते हैं, क्योंकि इनके पानी में क्या है, बहुत ज्यादा सॉल्ट है। अब इतना ज्यादा सॉल्ट को अगर ये एब्जॉर्ब करेंगे तो ये कहीं ना कहीं उसको सिक्रीट तो करेंगे। ऐसा तो है नहीं कि ये पानी अपने अंदर, मतलब पानी तो चलिए एवेपोरेट हो जाएगा, ट्रांसपिरेशन होगा, लेकिन ये नमक का क्या करेंगे, अब नमक को इतना ज्यादा ये अपने अंदर एब्जॉर्ब तो कर नहीं सकते, ठीक है। तो यहां पर ये नमक से बचने के लिए इनके पास क्या दो तरीके हैं। पहला तो मैंने आपको ऊपर बताया कि इनके पास ये कैरेक्टरिस्टिक है कि ये फ्रेश वाटर को एब्जॉर्ब कर सकते हैं सलाइन और ब्रैकिश वाटर में से भी। मतलब एक तरीके से आप कहिए कि नमक में पानी घुला हुआ है तो ये सिर्फ और सिर्फ पानी ले रहे हैं, नमक छोड़ दे रहे हैं, ये तो इनका एक कैरेक्टरिस्टिक है। दूसरा यह है कि जो थोड़ा बहुत नमक ये एब्जॉर्ब कर भी लेते हैं उसको ये सिक्रीट कर देते हैं, यानी कि छोड़ देते हैं बाहर, ठीक है। इनके पास सिक्रीशन की एक जो एक अलग कैरेक्टरिस्टिक ये भी है, ठीक। इसके बाद जो इनका एक और कैरेक्टरिस्टिक है that is known as your viviparity mode of reproduction. Viviparity है, इसको सिंपली हम समझें तो vivipary भी बोला जाता है, ठीक है। vivipary का मतलब क्या है कि जो सीड है it will germinate in the tree itself before falling to the ground, ठीक है। कि कोई भी जो फल है या फिर हम कह सकते हैं जो बीज है, जो सीड है, वो पेड़ में लगे लगे ही जर्मिनेट कर जाएगा, यानी कि उसमें से क्या होगा, वापस से स्प्राउट वगैरह निकलने जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे कि यहां पर मैं आपको नीचे एक एग्जांपल दिखाया है, this is your tomato, this is the tomato showing your vivipary, ठीक है। आप देख सकते हैं टमाटर के अंदर बीज होते हैं, आप सभी लोगों को पता है, देखा होगा आप लोगों ने, है ना। तो उसके अंदर के जो बीज है वो बिना मिट्टी में डाले हुए ही उस तरीके से अगर उसमें से जर्मिनेशन शुरू हो जाए, यहां पर आप देख सकते हैं इस तरीके से स्प्राउट शुरू हो गए हैं, तो this is known as your, this kind of a characteristic is known as your vivipary, ठीक है। ये भी एक एडेप्टेशन है, और ये एडेप्टिव मैकेनिज्म क्यों आया गया है या इन्होंने उनके पास कहां से आया, to overcome the problem of germination in saline water. Major issue यही है सलाइन वाटर का, अगर वाटर सलाइन होगा तो जर्मिनेशन ज्यादा अच्छे से नहीं हो सकता है, इसलिए ये इस तरीके के हम कह सकते हैं कि नेचर की जो विपरीत परिस्थितियां हैं उनसे इन्होंने अडेप्ट कर लिया है, और इस तरीके के इन्होंने अपने आप नए नए तरीके से जो है वो इस तरीके के कैरेक्टरिस्टिक्स डेवलप कर लिए हैं। तो इस तरीके की चीजें देखने के बाद ये जरूर समझ में आता है कि प्रकृति के साथ लड़ते हुए, या हम कहें कि प्रकृति की अगर विपरीत परिस्थितियों से मुकाबला करते हुए अगर इस तरीके के पेड़ पौधे जो हैं ये अपने आप को एडजस्ट कर सकते हैं या अडेप्ट कर सकते हैं, तो आप और हम क्यों नहीं कर सकते, ठीक है। आप लोगों के लिए तो वैसे भी बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूरी सी बात है कि कभी ना कभी ये चीज़ें होती हैं, विषम परिस्थितियां जिनको कहा जाता है या डिफिकल्ट सिचुएशंस, डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेस जिनको कहा जाता है कि आज पढ़ने का मन नहीं हो रहा या कोई और तकलीफ है या कुछ भी है, लेकिन चीज़ें आप लोगों को थोड़ा सा समझनी पड़ेंगी, आप लोगों को कठोर बनना पड़ेगा, ठीक है, अगेंस्ट द नेचर्स विंड, ठीक है, यानी कि कह सकते हैं कि जो एक होता है कि बोला जाता है कि हवाओं के विपरीत जाके आपको काम करना है, ठीक है, हवा का रुख आपको मोड़ना है या हवा के विपरीत दिशा में जाके आपको काम करना है, तो वो चीज़ आप लोगों को भी थोड़ा सा अपने अंदर अडेप्ट करनी पड़ेगी, ठीक है। जरूर आप लोग करेंगे, सभी पर आपका, मेरे पर आप, मेरे को आप सभी लोगों पर बहुत ज़्यादा विश्वास है कि आप सभी लोग जो है हमारा अपना और इस प्लेटफॉर्म का जो है कभी भी जो है वो नाम हमेशा ऊंचा करेंगे और ज़रूर आप लोग मेहनत ज़रूर करेंगे अच्छे से और चीज़ों को आप लोग ज़रूर करेंगे, ठीक है। सब कुछ आप लोग जो आपको चाहिए ज़िंदगी में वो ज़रूर हासिल करेंगे, ज़रूर आप लोग सक्सेस बहुत जल्द होंगे, ठीक है। चलिए आगे वही बात की गई है कि सॉल्ट को ये किस तरीके से सिक्रीट करते हैं, ठीक है। Some secrete excess salt through their leaves. अब ध्यान रखना है लीव्स से ये सॉल्ट को सिक्रीट कर रहे हैं, ठीक। If you see closely you can see crystals of salt on the back of the leaves, others block absorption of salts at their roots. वही दो चीज मैंने बताई कि नमक को किस तरीके से ये अपने बॉडी के अंदर कम से कम रखेंगे प्लांट्स। पहला तो वही है, यानी कि ये जो रूट्स के थ्रू, ठीक है, एब्जॉर्प्शन ऑफ सॉल्ट को क्या करें, ब्लॉक करें। तो मैंने बताया कि ये इनके पास ये एडेप्टेशन है कि ये ब्रैकिश वाटर से या सैलाइन वाटर से भी क्या कर सकते हैं, फ्रेश वाटर को एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो वहां से ये फ्रेश वाटर एब्जॉर्ब करेंगे तो नमक पहले ही कम आएगा, पहली चीज हो गई। और दूसरी चीज ये है कि ये अपने लीव्स के जो बैक ऑफ द लीव्स होता है वहां से सॉल्ट को सिक्रीट करते हैं, यानी कि बाहर छोड़ते हैं, ठीक। इसके बाद जो एक अगला टाइप का एडेप्टेशन है ये भी मैं आपको बता दूं, this is your very adventitious roots which emerge from the main trunk of the tree above the ground are called the stilt roots, ठीक है। These are also kind of prop roots. तो हमने इसमें देखा pneumatophores और prop roots या फिर जो stilt roots है, इसमें यही थोड़ा सा डिफरेंस है। हालांकि अगर आप जनरल सेंस में समझें तो मतलब काम एक ही है, दोनों का काम यही है कि हवा से जो है वो ज्यादा से ज्यादा हवा से ही क्या करना है कि एयर वगैरह लेनी है रेस्पिरेशन वगैरह के लिए, क्योंकि मिट्टी तो एनारोबिक है, क्योंकि मिट्टी में तो वाटर लॉक्ड है, है ना। तो इसीलिए दो तरीके के यहाँ पर एडेप्टेशन है। पहला है pneumatophores, जिसमें मिट्टी से जो जड़ें हैं वो ऊपर की तरफ को निकल रही हैं, और दूसरा है कि जो मेन ट्रंक से जड़ें नीचे की तरफ को जा रही हैं, that is known as your stilt roots या फिर prop roots, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं mangrove profile in India. Mangrove India में कहां कहां पर पाया जाता है? कुछ गिने चुने जगह है जहां पर इंडिया में मैनग्रोव पाया जाता है। सबसे पहला है सुंदरबन Mangroves, दूसरा है सुंदरबन Mangroves इन बंगाल, महानदी Mangroves आपका हो गया उड़ीसा में, कृष्णा गोदावरी Mangroves आपका आंध्र प्रदेश में, कावेरी डेल्टा एक जो Mangroves है ये आपका तमिलनाडु में है। This is your Goa mangroves, Ratnagiri mangroves Maharashtra में, then you have the mangroves of Gujarat, और थोड़ा सा यहां पर भी है that is in the island of Andaman and Nicobar, ठीक। चलिए थोड़ा सा इनके बारे में पढ़ लेते हैं जो बुक में दिया गया है। The mangroves और Sundarbans are the largest single block of tidal halophytic mangroves of the world, ठीक। लार्जेस्ट ध्यान रखेंगे, टाइडल, टाइडल मतलब वही जहां पर टाइड्स हैं, और होलोफाइटिक Mangroves. अब ये होलोफाइटिक क्या होता है? देखिए यहां पर दो वर्ड होते हैं, एक तो दिया गया होलोफाइटिक और दूसरा होता है होलोजोइक। होलोजोइक का मतलब होता है कि अगर हमें एनर्जी की जरूरत है तो एनर्जी हमारे अंदर कैसे आती है? हम लोग जब खाना खाते हैं, जब इंटेक करते हैं, फिर वो डाइजेस्ट होता है, इंजेस्ट होता है, तब जाके हमारे पास एनर्जी आती है। तो those kind of organisms which process in this way, they are known as holozoic, ठीक है। दूसरा होता है होलोफाइटिक। होलोफाइटिक का मतलब होता है कि जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है, जो उसके थ्रू एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं, that is known as your holophytic, ठीक है। तो ये होलोफाइटिक Mangroves हैं, टाइडल रीजन में पाए जाते हैं, सिंगल लार्जेस्ट ब्लॉक है ऑफ द वर्ल्ड के, कौन से? सुंदरबंस इन दी वेस्ट बंगाल, ठीक। The major species of this dense mangrove forest include Heritiera fomes, Rhizophora spp, Bruguiera spp, Ceriops decandra, Sonneratia spp and Avicennia spp. Nypa fruticans are found along the creek. तो ये काफी सारे इस तरीके के नाम हैं, और जो मैं आपको बता रहा हूं कि I S F R की जो रिपोर्ट है, जिसका लिंक आप लोगों को यहां पर मिल जाएगा, ठीक है, पूरी की पूरी video सीरीज भी आप देखना चाहें तो जरूर मैं फिर से कहूंगा कि देखिएगा, क्योंकि बाइनियल रिपोर्ट होती है 2020 2021 दोनों में उसमें से क्वेश्चंस जरूर आएंगे, और सिर्फ और सिर्फ 10 वीडियोस है, यानी कि आप कह सकते हैं कि लगभग आप लोगों का पांच साढ़े पांच घंटा लगेगा। साथ में आप लोगों को एक 40-50 पन्ने की पूरी समरी भी हम लोगों ने फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करी हुई है PDF के फॉर्म में, आप लोग उसको जरूर पढ़िएगा। अदरवाइज 250 पन्ने के आसपास की रिपोर्ट होती है, उस 250 पन्ने की रिपोर्ट को पढ़ने का कोई फायदा ऐसा सच है नहीं। हम लोगों ने आप लोगों के लिए जो काम है वो काफी आसान कर दिया है, कंसाइज फॉर्म में आप लोगों को चीजें वहां पर दी जा रही है, तो वहां पर आप जाके पढ़िएगा। Mangroves का भी पूरा का पूरा एक चैप्टर है, उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अदरवाइज मैं कहूंगा कि एक बार पूरी की पूरी वो जो सीरीज है आप लोग उसको जाके जरूर देखिएगा, ठीक है। तो वहां पर आपको ये जो नाम दिए गए हैं ये कुछ स्पीशीज के नाम है, ठीक है। अब इसमें से क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है? क्वेश्चन इसमें से आपसे इनके बारे में ज्यादा नहीं पूछा जाएगा। मान लीजिए आपको दो तीन नाम इस तरीके के दे दिए जाए कि आपको नाम दे दिया जाए कि हेरिटिएरा फेम्स क्या है, या सीरियोप्स डिकेंड्रा क्या है, या सोनेरेशिया एसपीपी क्या है, या एवेसीनिया एसपीपी क्या है, आपको ये चार पांच नाम दे दिए जाए और आपसे पूछा जाए कि what are these, तो आपको पता होना चाहिए these are the mangroves species. बस इतना आप लोगों को जानना जरूरी है। UPSC इस तरीके के सवाल भी आप लोगों से पूछता है। अब अगर किसी ने थोड़ा बहुत भी ये चीज पढ़ी है, या वो जो I S F R की रिपोर्ट की मैं बात कर रहा हूं अगर वो पढ़ी है, तो वो इस तरीके के जवाब बड़े आसानी से दे सकता है। अदरवाइज फिर इस तरीके के नाम अगर किसी ने नहीं सुने हैं तो फिर उनके लिए ये काला अक्षर भैंस बराबर वाली बात है, वो नहीं समझ सकते कि ये चीज क्या है, ठीक है। तो बेटर ये है कि अगर आप लोगों को थोड़ा बहुत भी इंफॉर्मेशन है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हर चीज की आपको जड़ तक जाना है, ठीक है, जड़ में जहां पर जाने की जरूरत है वहीं पर जाएं। कुछ कुछ चीजें ऐसी भी हैं जो सुपरफिशियल लेवल पर जान के समझ के भी जवाब दिए जा सकते हैं, क्योंकि उसमें से UPSC आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करता है कि आप इनके बारे में, इन स्पीशीज के बारे में डिटेल में जानें। आप सिर्फ ये भी अगर जानते हैं कि ये स्पीशीज Mangroves के हैं तो इतना भी आपके लिए भी काफी है और UPSC के लिए भी इतना काफी है, ठीक है।
यहां पर जो मैनग्रोव फॉरेस्ट है this is famous for the royal Bengal tiger. अब जो रॉयल बंगाल टाइगर है ये क्यों फेमस है? क्योंकि रॉयल बंगाल टाइगर आपको पता है हमारा नेशनल एनिमल है, ठीक है, और क्रोकोडाइल्स भी यहां पर पाए जाते हैं, यानी कि मगरमच्छ जिनको कहा जाता है, घड़ियाल जिनको कहा जाता है वो, ठीक। Mangrove areas are being cleared for agricultural use. Agricultural use के लिए इनको मैनग्रोव एरियाज को क्लियर किया जा रहा है। The mangroves of Bhitarkanika mangroves, ये बात हम लोगों ने जहां पर बात की थी हमारे पिछले पार्ट में, आई थिंक पिछले के पिछले पार्ट में, जहां पर हम लोग वेटलैंड्स को लेकर बात कर रहे थे और हमने जहां पर मैप में वेटलैंड्स बनाए थे वहां पर मैंने आपको ये दोनों वेटलैंड्स दिखाए थे, सुंदरबंस भी दिखाया था और भीतरकनिका Mangroves भी दिखाया था, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा उसको मैप को आप लोग बहुत जरूर अच्छे से इंपॉर्टेंट तरीके से उस मैप को आप लोग जरूर पढ़िएगा जो वेटलैंड्स का मैप हम लोगों ने बनाया था, जहां पर सैंतीस टोटल जो रामसर साइट्स हैं वो है, ठीक है, और उसमें से दस जो ग्यारह रामसर साइट्स हैं जो पिछले साल ही ऐड हुई हैं, तो वहां पर से भी क्वेश्चन बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेड है, तो उसको भी आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा और कौन सी किस स्टेट में है वो भी जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो भीतरकनिका मैनग्रोव जो है उड़ीसा में, which is the second largest in the Indian subcontinent, harbour high concentration of typical mangrove species and high genetic diversity. तो जिस भी तरीके की मैनग्रोव स्पीशीज जो टिपिकल मैनग्रोव स्पीशीज होती है वो यहाँ पर ज्यादा है और जेनेटिक डाइवर्सिटी भी यहाँ पर ज्यादा पाई जाती है, ठीक है। इसके बाद mangrove swamp occur in profusion in the intertidal mudflats on both side of the creeks in the Godavari Krishna deltaic regions of Andhra Pradesh, ठीक है। पहली बात तो यह है, वर्ड है प्रोफ्यूजन। प्रोफ्यूजन का मतलब होता है लार्ज क्वांटिटी में, यानी कि बड़ी मात्रा में। इंटरटाइडल मडफ्लैट्स, इंटरटाइडल का मतलब क्या है? इंटरटाइडल का मतलब है ऐसा रीजन जो जिसके ऊपर क्या होगा कि अगर लो टाइड है तो वो पानी उसमें नहीं होगा, यानी कि वो एक्सपोज टू एयर होगा, ठीक, और जब हाई टाइड होगा तो वो पानी से ढक जाएगा। That is known as an intertidal region या इंटरटाइडल मड फ्लैट, ठीक। On both side of the creeks, creeks का मतलब क्या होता है? कोई नैरो स्ट्रीम हो सकती है, कोई स्मॉल ट्रिब्यूटरी हो सकती है, किसी रिवर की कोई माइनर ट्रिब्यूटरी हो सकती है, that is known as creeks, ठीक है। जो गोदावरी कृष्णा का डेल्टा रीजन है उसमें जो क्रीक्स पाई जाती हैं उसके दोनों साइड में इस तरीके के Mangroves पाए जाते हैं, ठीक। इसके बाद आपको दो नाम दिए गए हैं, Mangroves ऑफ पिचावरम एंड वेदारण्यम, ठीक है। ये पिचावरम, पिचावरम और वेदारण्यम जो है ये दोनों के दोनों आपके तमिलनाडु में पाए जाते हैं, ठीक है। They are degraded mainly due to the construction of aquaculture ponds and salt pans, ठीक है। एक्वाकल्चर बनाया जा रहा है, यानी कि जहां पर मछली को पकड़ा जाता है, जहां पर आपके श्रिम्प्स होते हैं, जहां पर आपके जो झींगा वगैरह होता है, ठीक है, उनके पाया जाता है, पकड़ा जाता है, उनके लिए पॉन्ड वगैरह एक्वाकल्चर किया जाता है। And also the salt pan. Salt pan क्या होता है? बेसिकली सॉल्ट पैन ऐसा रीजन है जहां पर नमक ज्यादा होता है सतह पे, ठीक है। हम लोगों को पता है, जैसे हमने यहां पर बताया कि इसमें क्या है कि मिट्टी मतलब मिट्टी में नमक ज्यादा होगा क्योंकि पानी में सॉल्टी वाटर है, सलाइन वाटर है। अब वो क्या होगा कि वो नमक जब सतह के ऊपर आएगा वो पानी, तो वो अपने साथ नमक भी लेके आएगा, ठीक है। तो वहां पर इस तरीके का रीजन बनाया जाता है कि कुछ पानी जो है वो आए, ठीक है, और वो इकट्ठा हो जाए। वो इकट्ठा होने से क्या होगा पानी के, कि जब वो पानी इकट्ठा होगा तो उसमें नमक है, और कुछ समय के बाद वो पानी जब इवेपोरेट करेगा तो नमक वहां पर इकट्ठा हो जाएगा। तो इस तरीके से नमक वहां पर से क्या किया जा सकता है, it can be produced, the salt production can take place from there, that place is known as your salt pan, ठीक है। तो इसकी जब वजह से, यानी कि वहां पर एक्वाकल्चर करने की वजह से और सॉल्ट पेन के कंस्ट्रक्शन की वजह से यहाँ के जो ये Mangroves दिए गए हैं, that is of Pichavaram and Vedaranyam of Tamil Nadu, ये डिग्रेड हो रहे हैं, ठीक। इसके बाद Mangroves होते क्या है? Mangroves are of scrubby type. Scrubs क्या होते हैं मैंने आपको बताया, झाड़ियां टाइप होती है यहाँ पर। स्टंटेड ग्रोथ यानी कि जिनकी बहुत ज्यादा ग्रोथ नहीं है, forming narrow discontinuous patches on soft clayey mud. The condition of the mangroves is improving, especially in the Kori Creek. Kori Creek region हमारा गुजरात में है, ठीक है। ये बहुत सारे क्रीक्स जो है अराउंड पांच छह क्रीक्स हैं, उनमें से वन ऑफ द क्रीक्स है। इसके ऊपर एक क्रीक और है जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में काफी ज्यादा डिस्प्यूटेड है, that is known as Sir Creek, ठीक है, that is Sir Creek. Kori Creek जो आपका गुजरात के कच्छ रीजन में पाया जाता है, वहां पर जो है Mangroves की कंडीशन जो है वो काफी इंप्रूव कर रही है। In size mangroves range from bushy stands of dwarf mangroves, ठीक है, bushy stands of dwarf mangroves मतलब छोटे छोटे इस तरीके के प्लांट्स वगैरह हैं, ठीक है, झाड़ियां वगैरह हैं, बेसिकली बुशेस हैं जो गल्फ ऑफ कच्छ में पाए जाते हैं। और बाकी सुंदरबंस में जो है वो बड़े बड़े मतलब थोड़ा बड़े इससे जो है वो प्लांट्स और भी पाए जाते हैं, ठीक है। अगर हम अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स की बात करें तो वहां पर the small tidal estuaries, small tidal estuaries, estuaries क्या होता है मैंने आपको पिछले बार बताया है। नेरेटिक इनलेट्स, नेरेटिक इनलेट्स का मतलब होता है इस तरीके के इनलेट्स जो बेसिकली हम कह सकते हैं नियर दी सी लाई कर रहे हैं, या फिर हम कह सकते हैं जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ होता है हमारा उसके ऊपर लाई करते हैं, that is known as your neritic inlets, ठीक है। एंड लगून्स, लगून्स मैंने आप लोगों को बताया पहले क्या होता है, ज्योग्राफी में हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। Support a dense and diverse undisturbed mangrove flora, यहां पर जो फ्लोरा पाया जाता है मैनग्रोव का वो काफी ज्यादा है, डाइवर्स है, डेंस है और अनडिस्टर्ब्ड है, यानी कि वहां पर ज्यादा जो है वो इंटरप्शंस उनके साथ नहीं किया गया है, ठीक। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि Mangroves का रोल क्या है। Mangroves plants have additional special roots such as prop roots, pneumatophores, which help to impede water supply and thereby enhance the deposition of sediment in the areas where it is already occurring, stabilize the coastal source, provide breeding ground for fishes. ठीक है, इससे क्या होगा कि ये अब हमने देखा कि यहां पर इसमें अलग-अलग तरीके की रूट्स होती है। अब रूट्स जितनी ज्यादा होंगी तो उसमें क्या होगा कि पानी जो है वो बहुत ज्यादा तरीके से फ्लो नहीं करेगा, ठीक है, और पानी अगर बहुत ज्यादा फ्लो नहीं करेगा तो सेडिमेंटेशन का डिपोजिशन होगा, ठीक है। और दूसरी चीज क्या है कि वहां पर अगर पानी मतलब बहुत ज्यादा अगर फ्लो करके वापस समुद्र में नहीं जा रहा है तो कोस्टल रीजन में अगर पानी रह रहा है तो वहां पर मछलियां भी हो सकती हैं, तो ठीक है, मछलियों के लिए भी एक ब्रीडिंग ग्राउंड बन जाएगा। Then mangroves moderate Rain monsoonal tidal floods and reduce inundation of the coastal lowlands. ठीक है कि जब मानसून के समय पे जब टाइड से जब फ्लड्स वगैरह आता है या फिर हम कह सकते हैं जब बाढ़ वगैरह आती है तो उनको भी थोड़ा ये क्या करता है, कम करता है। It prevents coastal soil erosion. अब सॉइल इरोजन को कैसे कम करेगा? वही बात है कि सॉइल इरोजन का मतलब क्या है, अगर इसमें ज्यादा प्लांट है या हम कह सकते हैं कि अगर रूट्स ज्यादा है तो वो मिट्टी को ज्यादा टाइटली होल्ड करके रखेंगी तो उससे भी फ्लो नहीं होगा, तो इससे सॉइल इरोजन बचेगा। देन नेक्स्ट है it protects coastal lands from tsunami, hurricanes and floods. ये वही चीज है कि किस तरीके से ये सुनामी से, हरिकेन से, फ्लड से बचाएगा। Natural cycling of recycling of nutrients की तरह भी काम कर सकता है। That is you can say one of the regulating services. Then next is mangrove supports numerous flora, avifauna and wildlife. Flora तो आप लोगों को पता है, ठीक है। एवीफौना क्या होता है? एवीफौना का मतलब होता है एरियल फौना यानी कि बर्ड्स, ठीक। Provide a safe and favourable environment for breeding, spawning and rearing of several fishes, ठीक है। स्पॉनिंग का मतलब आपने आपको बताया था जहां पर मछली अपने अंडे वगैरह देती है, that is known as spawning process, ठीक। It protects the coastal inland from adverse climatic condition. जो कोस्टल इनलैंड है वहां पर एडवर्स क्लाइमेटिक कंडीशंस नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि पानी है, ठीक है, और पानी से क्या होता है हमें पता है, पानी अगर है तो पानी जो है वो मॉडरेटिंग इफेक्ट देता है, तो इसलिए क्या है कि एडवर्स इफेक्ट नहीं हो सकता। अब यहां पर इस देखिए, अब इसी सेंटेंस को आप दो तरीके से लिख सकते हैं कि एडवर्स क्लाइमेटिक कंडीशंस को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, मतलब उससे बचाता है, या फिर आप कह सकते हैं कि मॉडरेटिंग क्लाइमेटिक कंडीशन प्रोवाइड करता है, ठीक है, दोनों का मतलब एक ही है। अगला है जो है that is your it provides woods, firewood, medicinal plants and edible plants to local people. You can say this is one of the supporting services, ठीक है ना। ये टाइप्स ऑफ जो सपोर्ट हमने सर्विसेज के बारे में पढ़ा है ऑफ द इकोसिस्टम, उसमें से ये एक सपोर्टिंग सर्विस हो सकती है। इस तरीके की चीजें भी प्रोवाइड की जा रही हैं, ठीक है। अगला क्या है, it provides numerous employment opportunities to local communities and augments their livelihood, ठीक है। इस तरीके के एक्वाकल्चर करने की जो बात की जा रही है, सॉल्ट पैन करने की जो बात की जा रही है, उससे क्या होगा कि लोगों को वहां पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, यानी कि रोजगार के अवसर मिलेंगे, और उनकी जो लाइवलीहुड है यानी कि जो आजीविका है उसमें थोड़ा सा फायदा मिलेगा, वो थोड़ा सा बढ़ सकती है, ठीक है। यहां पर दिया गया है लास्ट में एक टॉपिक और, दैट इज योर थ्रेट, कि Mangroves को थ्रेट क्या है। Mangroves को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है for conversion of area for agriculture purpose, यानी कि इसको कृषि क्षेत्र में बदलने के लिए इस एरिया को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है for fuel, for fodder and salinization, mining, oil spills, aquaculture, ठीक है, इन सब की वजह से भी नुकसान पहुंच रहा है। केमिकल पेस्टिसाइड्स का यूज हो रहा है, फर्टिलाइजर्स का यूज हो रहा है और इंडस्ट्रियल पर्पसेस का यूज हो रहा है। इन सब की वजह से जो है वो नुकसान पहुंच रहा है Mangroves को, ठीक है। मैं फिर से आप लोगों को एक बार याद दिला दूं, प्लीज आप लोग जाके आईएसएफआर की जो रिपोर्ट है उसको जरूर एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। कोई उसके लिए आपसे पैसा नहीं लिया जा रहा है, it's a very free of cost series.
दस वीडियोस की सीरीज है, जाके आप इसको एक बार ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि वहां से आपको मैं बता रहा हूं गारंटी के साथ कम से कम एक से दो सवाल इस साल और एक से दो साल सवाल जो है वो अगले साल के एग्जाम में जरूर आएंगे, ठीक है। यानी कि जो अभी चार अक्टूबर को पेपर होगा उसमें भी, और जो अगले साल सत्ताईस जून को प्रीलिम्स का पेपर होगा उसमें भी हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि दो से तीन सवाल तो जरूर आएंगे। तो जाके अगर आप पांच घंटे पढ़ते हैं, और सिर्फ और सिर्फ मैं कह रहा हूं कि जितना अगर हम लोगों ने उसमें पढ़ाया है, जो भी इंफॉर्मेशन जो भी डेटा दिया गया है, उसको जाके भी अगर आप एक बार पढ़ लें, ठीक है, और वो समरी अपने पास रख के दो तीन बार उसको रिवाइज करें, तो वो दो से तीन सवाल जो आएंगे उसको आप बड़े आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी भी ये चैप्टर जो है कंप्लीट नहीं हुआ है, इसमें अभी एक दो टॉपिक और बचे हुए हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि दो से तीन पार्ट्स अभी हम इसमें और लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि कोरल रीफ्स को लेकर अभी हमने थोड़ा सा और बात करनी है और एक दो चीज़ें और हैं जिनको लेकर अभी इस चैप्टर को हमें आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो अगले लेक्चर में इसको हम लोग कोरल रीफ से स्टार्ट करेंगे और आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलिए, तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is ookul G S UPSC discussion forum, इसको ज्वाइन करके आप वहां पर अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस पूरे के पूरे वीडियो सीरीज का जो Full Course है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, उसका भी लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल रहे हैं, साथ ही चैप्टर वाइज नोट्स भी आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं और क्विजेस भी आप लोगों को बहुत जल्द जो है वो प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। तो वीडियोस के जरिए आप लोग पढ़ सकते हैं, आप लोग कंसेप्ट सीख सकते हैं, नोट्स के थ्रू आप लोग क्विकली रिवाइज कर सकते हैं और क्विजेस के थ्रू आप लोग अपनी प्रिपरेशन, अपनी तैयारी को असेस कर सकते हैं। कोर्स परचेस करने संबंधी अगर आप कोई टेक्निकल क्वेरी फेस करते हैं तो आप हमसे व्हाट्सएप के थ्रू इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. बाकी अगर आप हमसे कोई भी और बात शेयर करना चाहें, कुछ भी पूछना चाहें या बताना चाहें, तो उसके लिए आप हमें हमारी ईमेल आईडी के थ्रू कॉन्टैक्ट करिएगा, that is support at the rate ookul dot C O. बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, लिंक्डइन पर और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।
Thanks for watching till the end. आप हमारे अदर कोर्सेज को इन प्लेलिस्ट्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।